और इस वीच बड़ी खबर आपको देदे बीजेफी कोर कमेटी की बैठक शाम 6 बज़े बुलाई गई है मुखी मंत्री योगी की अधक्षिता में होगी मीटिंग दूनों डिप्टी सीम केशिप परसाद मौर और ब्रजेश पाठक भी मौजूद रहेंगे प्रदेश अदेश भुपेन रिचौधरी और प्रदेश तंगठन महामंत्री दरमपाल सिंग भी होंगे शामिल सत्रह नगा निगम के महापोर और 99 नगरपालिका के अधक्ष के लिए बैठक तो इस वक्त की बड़ी खबर बीजेपी कोर कमेटी की आज शाम 6 बजे बैठक होने जा रही है मौखिमंत्य योगी आदे तिनाद की अधक्षिता में मीटिंग होगी दूरों डिप्टी सीम भी दोरान मौजूद रहेंगे और इसी खबर पर और ज़िदा बाचित के लिए सिधर रुख करेंगे अपने सायोगी का जीत हमारे सायोगी इस वक्त जूड़ चुकिया जीत बीजेपी कोर कमेटी की आज बैठक बलाई गई है कितनी महतपूर्ण ये मीटिंग क्या क्या होगा इसमे बीजेपी को अपने जो प्रत्यासी हैं उनका चैन करना इसलिए कोर कमेटी की ये बैठक बलाई गई का जा रहा है कि साम कुछे बज़े मुखमंत्री आवाज पर बैठक होगी जिसमें बीजेपी के प्रदेश अद्धच भुपेन चोधरी मौजूद होगे संग्ठन मंत्री धरमपाल सिंग मौजूद होगे दोनों डिप्टिसियम यारी बिजेश पाठक और केसों मौरिया मौजूद होगे एक बड़ी चर्चा होगी देखे 17 नगर निगम के प्रत्यासियों का चैन होना है इसके साथ 99 नगर पालिकाओं का चैन होना है और 545 नगर पंचायते हैं तो एक बहुत बड़ा जो आकड़े कहते हैं जो अंगड़ित कहती है वो बहुत बड़ी संक्या है तो उसको लेकर बिसेश तोर से बैठक होगी लेकिन बिसेश जो फोकस होगा वो 17 नगर निगम में किसको प्रत्यासि बनाये जाए क्योंकि देखे 17 में से लगबग 12 लोगों के टिकट काटे जा रहे हैं आप टिकट काटते हैं तो जो नाराज होंगे जो लोग और उनका रसूब जनता के बीच है तो उनको कैसे मनाये जाए और जिस प्रत्यासि का चैन किया जाएगा उसकी जनता के बीच चबी क्या है उसकी साख क्या है और किस आधार पर टिकट बदले जाएंगे बीजेपी पहले कह चुकी है कि हम performance के आधार पर टिकट देंगे अगर आपकी छबी ठीक नहीं है आपने पिछले पांस साल में जनता के बीच नहीं है तो आपको टिकट नहीं मिलेगा हम अपना प्रत्याशी यह अपना चेहरा बदल देंगे और बीजेपी यह भी साप कर बिल्कुल तो अलग अलग चीजों को लेकर यह जो महत्रपूर्ण बैठक बुलाई गई है इसमें चर्चा होगी और मुक्यमंत्री भी जोरान मौझूद रहेंगे बहुत बहुत शुक्री आपका अजीत हमाई से जुनने के लिए जानकारी देने के लिए